गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम कर रहे थे ग्रामर के अंदर six chapter adjectives degree of comparison degree of comparison के अंदर जो है, यहाँ पे आपके बाकी सारे हमने जो है देख लिए थे कैसे डिग्री ऑफ कंपैरिजन बनती है, सारे रूल्स देख लिए थे। एक जो ये लास्ट रूल है एफ़ रूल इसके अंदर हमें देखना था, इसमें क्या हो जाता है कि न तो ई आर लगता है जैसा कि हमने पहले देखा था। पहले हमने क्या देखा था कि कम पॉजिटिव तो नॉर्मल होती ही है, कंपेरेटिव बनाने के लिए पीछे ई आर लगाते हैं और सुपरलेटिव बनाने के लिए ई एस टी लगाते हैं, इस तरीके से करते हैं। और बाकी जो है कुछ वर्ड्स के अंदर कंपेरेटिव बनाने के लिए आगे मोर लगा दिया जाता है, सुपरलेटिव बनाने के लिए मोस्ट लगा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या बताया है कि उनकी स्पेलिंग ही चेंज हो जाती है, पूरी तरीके से चेंज हो जाते हैं। जैसे पॉजिटिव अगर गुड है तो कंपेरेटिव होगी बेटर, सुपरलेटिव होगी बेस्ट। पॉजिटिव अगर बैड है तो कंपेरेटिव वर्स और सुपरलेटिव वर्स्ट। मैनी का हो जाता है मोर और मोस्ट, मच का हो जाता है मोर और मोस्ट, लिटिल का हो जाता है लेस और लीस्ट, ओल्ड का ओल्डर, ओल्डेस्ट। यहाँ पे भी ओल्ड का जो है use for both people and things के लिए इस तरीके का होता है। Use for people mostly with reference to members of some same family. Same family के मेंबर्स के बारे में अगर हम बात करें तो ओल्ड का फिर एल्डर और एल्डेस्ट होता है। फार का फार्दर एंड फर्दरेस्ट, यहाँ पे भी सेम, पर यहाँ पे जो है प्लेस के लिए ये इस तरीके से होता है, प्लेस और टाइम के लिए है तो हमें एफ यू वाला लगाना है, फर्दर एंड फर्दरेस्ट। लेट अगर पोजीशन के लिए है तो लेटर एंड लास्ट, लेकिन अगर टाइम के लिए है तो लेटर एंड लेटेस्ट। इस तरीके से आपको देखना है, ये इस तरीके से कंपैरेटिव और सुपरलेटिव के अंदर कन्वर्ट होते हैं। बाकी सारे जो रूल्स थे एक बार हमें ध्यान से वापस देखने हैं कि जैसे ई आर और ई एस टी तो लगाते ही हैं, लेकिन अगर लास्ट में वाई होता है तो वाई को हटा के हम पहले आई लगाते हैं, उसके बाद में कंपैरेटिव के लिए ई आर लगाते हैं और फिर सुपरलेटिव के लिए ई एस टी लगाते हैं। और अगर लास्ट में ऑलरेडी ई है तो वापस ई लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आर और एस टी लगा देंगे। और फिर यहाँ पे था इसके अंदर कि अगर लास्ट में एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट है, किसी की वर्ड के लास्ट में अगर एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट दिया है तो हमें उस लास्ट वाले जो अल्फ़ाबेट है उसको रिपीट करना है, फिर ई आर और ई एस टी लगाना है। और ये तो हमने देखा ही था कि कंपेरेटिव के आगे मोर लगता है और सुपरलेटिव के आगे मोस्ट लगता है।
इन तरीकों को यूज़ करके यहाँ पे आपके जो है एक्सरसाइज दे रखी है। और ये जो एक्सरसाइज है देखें कि इसमें आपको कुछ कुछ वर्ड्स दे रखे हैं और कुछ कुछ ब्लैंक हैं तो उनको आपको भरना है। जैसे बिग की कंपैरेटिव डिग्री क्या होगी? बिगर और सुपरलेटिव होगी बिगेस्ट। और यहाँ पे देखने वाली चीज़ ये है कि इसके लास्ट में एक कॉन्सोनेंट है और एक वॉवेल है, कॉन्सोनेंट फिर वॉवेल है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, लास्ट वाले अल्फ़ाबेट को रिपीट करना था, इसलिए हमने जी को रिपीट किया, फिर ई आर लगाया और यहाँ पे ई एस टी लगाया। और यहाँ पे आपको वेटर दे रखा है, कंपेरेटिव में वेटर दे रखा है, तो इसका जो पॉजिटिव होगा वो वेट होगा और सुपरलेटिव वेटेस्ट होगा। फिर यहाँ पे आपको नाइसेस्ट दे रखा है, तो पॉजिटिव नाइस होगा और कंपेरेटिव नाइसर होगा। फिर इसके बाद में लिटिल, लिटिल का तो हमने आगे देख लिया था कि लेस और लीस्ट है। फिर कॉस्टलियर, तो देखो यहाँ पे क्या लग जाएगा, कॉस्टली वाई लगेगा, वाई हटा के I R लगाया जाता है, तो यहाँ पे कॉस्टली और यहाँ पे कॉस्टलीएस्ट। फिर इसके बाद में है टफेस्ट, टफेस्ट के लिए टफ और टफर। इम्पॉर्टेंट जो है यहाँ पे मोर इम्पॉर्टेंट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाएगा। फिर स्लिमर का स्लिम और स्लिमेस्ट, फिर ओल्ड का ओल्डर एंड ओल्डेस्ट, और बेस्ट अगर दे रखा है सुपरलेटिव में तो पॉजिटिव होगा गुड और कंपेरेटिव होगा बेटर। इस तरीके से ये आपके क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे देखें, मैंने आपको जो है सही डिग्री लगानी है और किस वर्ड को यूज़ करना है वो आपके ब्रैकेट के अंदर दे रखा है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सी डिग्री लगानी है, तो इसका एक ही निशान हमेशा आपको याद रखना, अगर सुपरलेटिव डिग्री हमें यूज़ करनी है तो ब्लैंक के आगे द होता है। हमेशा मैंने आपको बताया अगर ब्लैंक के आगे द है तो आप इसको सुपरलेटिव बनाना, लेकिन अगर ब्लैंक के पीछे then है तो आप इसको कंपेरेटिव बनाएंगे, और द और then में से कुछ भी नहीं दे रखा है तो आप इसको पॉजिटिव डिग्री बनाएंगे। इसके यही निशानी हमेशा याद रखनी है कि अगर ब्लैंक के आगे द आया तो हम इसको सुपरलेटिव बनाएंगे, जो ऑप्शन दे रखा है उस वर्ड की हमें सही डिग्री यूज़ करनी है, या तो पॉजिटिव या कंपेरेटिव या सुपरलेटिव। तो बस हमें ब्लैंक के आगे की चीज़ देखनी है, अगर आगे द है तो इसको सुपरलेटिव बनाओ, अगर आ, पीछे then है तो इसको कंपेरेटिव बनाओ, और कुछ भी नहीं है ना द दिया ना then दिया तो हमें इसको पॉजिटिव रहने देना है। और जैसे यहाँ पे the they रखा था तो हम लॉन्ग को लॉन्गेस्ट कर देंगे। फिर इसके बाद सेकंड वाले में पीछे then दिया तो फास्ट को फास्टर कर दिया। यहाँ पे भी थर्ड वाले में भी पीछे then दे दिया तो हार्ड को हार्डर कंपेरेटिव डिग्री बना दी। फिर यहाँ पे भी देखो then दिया तो हम टॉल को क्या करेंगे, टॉलर कंपेरेटिव डिग्री बनाएंगे। और यहाँ पे इस वाले ब्लैंक में ना तो द दिया ना then दिया, कुछ भी नहीं दिया, तो टॉल का टॉल ही पॉजिटिव डिग्री रहने देंगे। फिर इसके बाद में यहाँ पे जो फिफ्थ वाला है इसमें भी ना तो आगे द दिया ना then दिया, तो हम क्या करेंगे, इसका मैनी का मैनी ही लिखेंगे पॉजिटिव डिग्री। फिर यहाँ पे जो है आगे आपको दे दिया है सिक्स वाले में the they दिया, मतलब सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री के लिए हम हैप्पी का हैप्पीएस्ट करेंगे, वाई हटा के आई फिर ई एस टी करेंगे। इस तरीके से ये आपके जो है इतना आपके हो गया है, बाकी का हम अगले वीडियो में करेंगे।